Hello friends, welcome to our channel AC technical. दोस्तों, आपने देखा होगा कि आपके घर पे स्प्लिट एसी का जो आउटडोर मशीन होती है, इस तरह की आउटडोर जो मशीन होती है, या तो आप अपनी बालकनी में लगवाते हो या अपनी छत पे लगवाते हो या घर के बाहर लगता है। फ्लोर वाइज होते हैं तो कुछ लोगों के घर तो फ्लोर में लगता है बाहरी तरफ, या घर के बाहर लगवा दिया, कहीं पे भी लगवा दिया। तो आपने देखा होगा कि आपके पड़ोसी बड़े परेशान रहते हैं, वो कहते हैं जी आके एसी में से पानी आ रहा है। पानी तो इंडोर में से आता है, इंडोर में इन, पानी का पाइप लगता है जो कि ड्रेन का पाइप होता है, उसमें से पानी निकलता है, लेकिन आउटडोर में से पानी कहाँ से आता है? तो दोस्तों आज की वीडियो इसी पर ही है। आपके आउटडोर में से जो पानी आता है वो कैसे आता है, उसको आप कैसे रोक सकते हैं, उसका क्या सॉल्यूशन है, सारा का सारा आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। दोस्तों होता क्या है, दो तरह के पाइप होते हैं जो इंडोर टू आउटडोर आते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, ये एक पाइप है, एक ये पाइप है, दो तरह के पाइप होते हैं। ये दोस्तों जब गर्मी में आप एसी चलाते हो तो ये वाला पाइप बिल्कुल चिल्ड हो जाता है। जो बड़े वाला पाइप होता है वो बिल्कुल चिल्ड हो जाता है, जो पतले वाला पाइप होता है वो नॉर्मल रहता है। अब होता क्या है, जब ये पाइप चिल्ड होता है तो इसमें मॉइस्चर होता है, मॉइस्चर होने की वजह से क्या होता है, इसमें पानी बन जाता है, इस पर पूरी लेयर आ जाती है, गीला हो जाता है। ये इतना ठंडा होता है जैसे बर्फ़ होती है ना, जैसे आप फ्रीजर में हाथ लगाओगे तो पूरा हाथ आपका गीला हो जाता है, उसी तरह से ये पाइप भी बहुत ज़्यादा चिल्ड होता है जब आप एसी यूज़ करते हो। तो होता क्या है दोस्तों, ये जो पाइप है, इन पाइपों के ऊपर एक इंसुलेशन लगाई जाती है, कवर किया जाता है, जिससे क्या है पानी जो बनता है वो टपकेगा नहीं, सोख लेता है, वो इंसुलेशन पानी को सोख लेती है। आप देख पा रहे हैं इस पाइप के ऊपर भी कोई इंसुलेशन नहीं है, तो इस पाइप के ऊपर एक इंसुलेशन होती है, सुपर लोन होती है, जो कि इसके ऊपर कवर की जाती है। आप उस सुपर लोन को लगवा लीजिए पूरा का पूरा, और इंसुल नहीं तो इंसुलेशन आती है उसको लगवा लीजिए, इसको पूरा कवर करवा लीजिए। अगर आप इसको कवर करवा लेंगे अच्छी तरह तो आपके एसी में से, आउटडोर मशीन में से कभी भी पानी नहीं टपकेगा, पानी बनेगा लेकिन पानी नीचे नहीं गिरेगा। दोस्तों कई बार क्या होता है, आपने इसके ऊपर इंसुलेशन लगवा ली या सुपर लोन लगवा ली, दोनों पाइप पूरे आपने कवर करवा लिए, उसके बाद भी पानी गिरता है। वो कैसे गिरता है, ये जो नट है, ये आप देख पा रहे हैं, ये नट होते हैं, ये देखिए, ये जो नट होते हैं, इसके ये इसके ऊपर सुपर लोन या इंसुलेशन नहीं लगी होती। कई बार इसमें भी पानी गिरना शुरू हो जाता है। अगर आपने सुपर लोन या इंसुलेशन इसको पाइप को कवर करवा रखा है, उसके बाद भी पानी गिर रहा है, तो आप इस नट को भी कवर करवा लीजिए, क्योंकि इसमें से भी कई बार पानी होता है जिसकी वजह से पानी गिरना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों अगर आपके साथ ऐसी कोई प्रॉब्लम आ रही है, आपके पड़ोसी बहुत दुखी हैं, आपके एसी से पानी आउटडोर में से गिर रहा है तो कोई टेंशन लेने वाली चीज़ नहीं है। बस आप इस पाइप को कवर करवा लीजिए। यहाँ से अगर कवर है तो कई बार क्या होता है, सुपर लोन फट जाती है, इंसुलेशन फट जाती है, जिसकी वजह से भी पानी गिरना शुरू हो जाता है। आप तो कहेंगे सुपर लोन लगी हुई है, यहाँ तक लगी होती है, कई बार यहाँ तक लगी होती है, ये नीचे वाला पोर्शन नहीं लगा होता। तो आप जहाँ पे भी फटी हुई है या ख़राब है वहाँ पे सुपर लोन लगवा लीजिए, जिससे क्या है आपके आउटो में से पानी नहीं गिरेगा, आपके पड़ोसी परेशान नहीं होंगे, आपकी बालकनी गिल्ली नहीं होगी। तो आज की वीडियो दोस्तों यहीं तक थी। आज की वीडियो करते हैं ख़त्म, मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।